So hello friends, welcome back again with a fresh new video. अगर आपका height पांच फीट में अटका हुआ है यार, फिर आप कैसे फील करते होंगे ये मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है, आपको बोलने की जरूरत नहीं है यार, बहुत खराब लगता है। एंड आप कहीं भी जाते हो सबसे ज्यादा इनसिक्योरिटी फील होता है कि यार लोग मेरे बारे क्या सोचेंगे, एंड उसी में यार आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है, आप किसी से सही से बात नहीं कर पाते हो एंड आपका नाम पड़ जाता है गिड्डा नाटा ये वो। एंड सेम चीज मेरे साथ भी हो चुका है। तो मैंने अपना height 18 साल के बाद 10 इंचेस बढ़ाया था। इसके लिए मैंने जो डिसिप्लिन दिखाया था वो मुझे बस पता है। एंड मैं आपको एक ही चीज कहना चाहता हूं, आपको डिसिप्लिन दिखाना बहुत जरूरी है। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, आपको बस अपना लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करना है, कुछ कुछ चेंजेस करते रहना है एंड आपको एक डिसिप्लिन्ड लाइफस्टाइल लीड करना है। आपका height इजीली 6 फीट तक पहुंच जाएगा। बट अगर आपका एज 30 साल है, 32 साल है, 35 साल है, 40 साल है एंड आप इस वीडियो को देख रहे हैं एंड आप अपना height को बढ़ाना चाहते हैं, भूल जाओ आपका height नहीं बढ़ेगा। Because इस एज में height नहीं बढ़ पाता, because इस एज में सारा ग्रोथ प्लेट्स क्लोज हो जाता है, तो height बढ़ने का चांसेस 0% है। लेकिन मैक्सिमम हम लोग किस एज तक अपना height को बढ़ा सकते हैं? बहुत लोग अपना height को 26-27 साल तक भी बढ़ा लेते हैं, लेकिन ये रेयर केसेस रहता है। But till 25 we can increase our height. आपको एक चीज कहना चाहता हूं, 18 साल तक हमारा 30 टू 40% ग्रोथ प्लेट्स क्लोज हो जाता है, लेकिन बहुत सारा ग्रोथ प्लेट्स 25 साल तक खुला रहता है, जिस वजह से हम लोग अपना height को 25 साल तक बढ़ा सकते हैं। लेकिन आपको ये एक्सपेक्टेशन नहीं रखना है कि आप अपना height को 14-15 साल के बच्चों का उतना स्पीड बढ़ा सकते हो। उनका height थोड़ा ज़्यादा फास्ट बढ़ता है, 18 के बाद height growth स्लो हो जाता है। लेकिन क्या बात है, आपको मेहनत करना है, आपको कली बढ़ाना है, ये क्या मतलब हुआ यार? स्लोली अब बढ़ाओ, अपना बॉडी को टाइम दो एंड आस्ते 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 देखना, आस्ते आस्ते आपको पता भी नहीं चलेगा, आपको पता नहीं चलेगा एंड देखना एक दिन आपका height बहुत अच्छा खासा हो जाएगा। इसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा, बस आपको एक डिसिप्लिन्ड लाइफ जीना है। तो आज मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा, उसको आप अपना लाइफस्टाइल में ऐड करो, जिससे आपको height बढ़ाने में बहुत फायदा होगा। कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस करना है एंड उसको आपको फॉलो करना है, देखना आपका height इजीली बढ़ जाएगा। मैंने खुद अपने ऊपर किया है एंड मैं प्रोवाइड करता हूँ height बढ़ाने के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग। तो अगर आपको मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है height बढ़ाने के लिए, मैं प्रोवाइड करता हूँ online training through WhatsApp chat facility. Call facility नहीं है, व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी। उसके लिए मेल आईडी में कांटेक्ट करना है। मेल आईडी में अगर आपको कांटेक्ट करना नहीं आता है आप, तो आप यूट्यूब से सीख लो। आप यूट्यूब पे ये सर्च करना how to message on mail ID, आपको पता चल जाएगा कि मेल आईडी में कैसे कांटेक्ट किया जाता है। इसके साथ साथ सबसे बड़ा फायदा कि आप मेरा गाइडेंस में रहेंगे एंड ट्रेनिंग का चार्जेस बहुत लो है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। एंड आपको ये डाउट होगा कि व्हाट्सएप नंबर कब प्रोवाइड किया जाता है, तो ट्रेनिंग लेने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। उसके लिए सबसे पहले आपको मेल आईडी में कांटेक्ट करना है। उसके बाद मैं सभी को एक टेम्पलेट भेजता हूं एंड उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको पेमेंट करना पड़ता है। पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट उस मेल आईडी में भेजना पड़ता है आपका ट्रांजैक्शन डिटेल्स का। उसके बाद मैं अपना व्हाट्सएप नंबर को प्रोवाइड करता हूं। मैं इसीलिए प्रोवाइड नहीं करता हूं because बहुत लोगों को ट्रेनिंग नहीं लेना होता है, उनका कुछ पर्सनल डाउट्स रहता है, फिर वो कॉल करने लगते हैं एंड मेरा नंबर लीक हो जाता है। तो इसीलिए मैं स्क्रीनशॉट भेजने के बाद, पेमेंट करने के बाद मैं नंबर प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। एंड बहुत लोगों को डर रहता है कि यार मैं पेमेंट कर रहा हूं, फिर सर अगर रिप्लाई नहीं देते हैं मेरा पैसा बर्बाद हो जाएगा। मैं किसी के साथ कोई स्कैम नहीं करता हूं, ठीक है। तो उसके लिए आपको बेफिक्र रहना है, आपके साथ कुछ स्कैम नहीं होगा, फ्रॉड नहीं होगा एंड आपको नंबर मिल जाएगा। विश्वास रखना पड़ेगा अपने भाई के ऊपर। तो अभी मैं आपको कुछ टिप्स बता रहा हूं, इसको आप जरूर फॉलो करना। अर्ली मॉर्निंग आपको डेली चार से पांच के बीच में उठ जाना है एंड इसके लिए आपको रात में जल्दी सोना है। आपका आठ घंटे का क्वालिटी स्लीप होना चाहिए because height बढ़ाने के लिए अस्सी परसेंट आपका स्लीप मैटर करता है। Because जब आप सोते हो उसी टाइम आपका body human growth hormone release करता है। उठने के बाद आपको दो गिलास गर्म पानी पीना है एंड उसमें थोड़ा नींबू निचोड़ देना। ये क्या करता है, आपका बॉडी को प्यूरिफाई करता है, क्लियर करता है, साफ सुथरा करता है, तब जाके आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा height बढ़ाने के लिए। उसके बाद आपको मेडिटेशन करना है। मेडिटेशन में आप कपालभाति, ठीक है, ये सब करो, अनुलोम विलोम, बहुत सारा एक्सरसाइजेस है, ब्रीदिंग एक्सरसाइज, उसको आपको प्रैक्टिस करना है। इससे आपका दिमाग शांत होगा, आपका कार्डियोवास्कुलर हेल्थ अच्छा होगा एंड आपका लीवर किडनी टॉक्सिक एलिमेंट्स को फ्लश आउट करता है। तो प्राणायाम करने का सुबह उठ के बहुत ज़्यादा फायदा है। उसके बाद दस से पंद्रह मिनट स्ट्रेचिंग करो। फिर आप जो मेन आपका वर्कआउट रूटीन रहता है वो आप मॉर्निंग में कर सकते हो या आप शाम में कर सकते हो, जब भी आप फ्री हो। अगर आपको मॉर्निंग में करना है तो आप मॉर्निंग में उठ के कर लो। उसके बाद आप अच्छा एक ब्रेकफास्ट लो, हेवी ब्रेकफास्ट होना चाहिए। उसमें आपको अनसर्ड मीठा चीज़ नहीं खाना है, ऑयली फूड्स नहीं खाना है, आपको हाई प्रोटीन फूड्स इंक्लूड करना है, जैसे कि अंडा सुबह उठ के आप ले सकते हो, दूध पी सकते हो, फिर पनीर, फिर आपका सोया चंक्स, तो अच्छा प्रोटीन सोर्स इंक्लूड करना है। फिर स्प्राउट्स थोड़ा ऐड करना, थोड़ा ड्राई फ्रूट्स ऐड करना, रोटी, सब्जी, दाल, ये सब ऐड करना। ये आपका सुबह का हैवी अच्छा ब्रेकफास्ट होना चाहिए। प्रोटीन फूड्स रहना चाहिए आपका, ठीक है, डेयरी प्रोडक्ट रहना चाहिए, फल सब्जी रहना चाहिए, चावल रोटी सब रहना चाहिए। अच्छा मील लेना है एंड आपको एक बैलेंस्ड मील लेना है जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स हर चीज़ रहे। ऐसा नहीं कि बस चाय रोटी खा लिए आपका हो गया ब्रेकफास्ट, ये नहीं चलेगा। उसके बाद अगर आप स्कूल जाते हो तो स्कूल चल जाओ। फिर स्कूल में रिसेस होता है, टिफिन होता है ना, तो टिफिन के टाइम आप अच्छा टिफिन बॉक्स कैरी करो, उसमें भी आपका प्रोटीन सोर्स रहना चाहिए, अंडा, पनीर, चिकन, फिश। स्कूल में तो आप चिकन फिश लेके नहीं जाएंगे, तो आपका अंडा, पनीर ये सब कुछ रहना चाहिए। या आप सोया चंक्स लेके जा सकते हो, राजमा का दाल लेके जा सकते हो। तो वेज में बहुत सारा प्रोटीन सोर्स है। उसके साथ साथ आप रोटी, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट का सोर्स हो गया। गुड फैट्स के लिए आप पीनट बटर लेके जाओ। सो स्कूल में भी जाके आपको अच्छा खाना खाना है। आप ओट्स भी कैरी कर सकते हो, दूध रहेगा, ओट्स रहेगा, थोड़ा ड्राई फ्रूट्स रहेगा, बहुत अच्छा टिफिन है। एंड बहुत लोग क्या करते हैं, मैगी कैरी करते हैं, समोसा कैरी करते हैं, बिस्किट कैरी करते हैं, केक कैरी करते हैं, ये सही नहीं है। आप टिफिन में थोड़ा फ्रूट्स भी लेके जा सकते हो, तो ये आपका बॉडी को फ़ायदा करेगा। आपको वो सब चीज़ करना है जो आपका बॉडी को फ़ायदा करेगा। आपका height कहाँ से बढ़ेगा? अगर बॉडी को आप न्यूट्रिशन नहीं देंगे, खाना नहीं देंगे, खाना में रहता है न्यूट्रिशन, ठीक है, ये आपका बॉडी को ग्रोथ करता है। अगर आप केक खाएंगे, फिर मिक्सचर खाएंगे, चाउमीन खाएंगे, तो इसमें आपका बॉडी को न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, ठीक है, बस पेट भर रहा है, आपको एनर्जी मिल रहा है, लेकिन आपका बॉडी को कुछ भी फायदा नहीं हो रहा है, इससे आपका बॉडी का ग्रोथ नहीं होगा। उसके बाद लंच में भी सेम आपको अच्छा खाना खाना है। फिर मैं आपको एक अच्छा तगड़ा टिप्स बता रहा हूँ, आपको हर तीन घंटे में अच्छा हेल्दी फूड्स इंक्लूड करना है। एवरी थ्री आवर्स आपको खाना खाना है, हेल्दी फूड्स। देखो, जब आप बाहर जाते हो तो आपको बाहर का चीज़ देख के खाने को मन करता है, एंड अगर आपका पेट खाली रहेगा तो आपका अट्रैक्शन उन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा रहेगा। आप इस चीज़ को ट्राई करो, ठीक है, आप हेल्दी फूड खा लो पेट भर के, फिर आप बाहर जाओ, फिर आपको बाहर का कुछ भी खाने को मन नहीं करेगा। ये हमारा बॉडी का टेंडेंसी है कि जब भी भूख रहेगा खाने को मन करेगा, एंड जब आप कुछ मिस चटपटा चीज देखते हो तो फिर आपका ब्रेन बोलता है यार इसको खा लो, लेकिन जब आप उसको खाएंगे वो आपको एक बैड इफेक्ट देगा, उसका बहुत सारा साइड इफेक्ट है जिससे आपका बॉडी अनहेल्दी हो रहा है, आपका height growth नहीं होगा। फिर शाम के टाइम आप अपना फेवरेट स्पोर्ट्स खेलो, क्रिकेट, फुटबॉल, ठीक है, साथ ही साथ आपको वर्कआउट करना है, वर्कआउट में आपको क्या करना है, वेट ट्रेनिंग जरूर इंक्लूड करना है, ठीक है। उसके साथ साथ आप stretching, hanging, cardiovascular exercise, yoga, ये सब कर सकते हो। एंड खाना आपको बहुत अच्छा खाना है। अगर आप एक्सरसाइज करेंगे ना तो आपका जो एचजीएच लेवल है बॉडी में बढ़ेगा। एंड जो लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं उनका एचजीएच लेवल पाँच गुना कम रहता है। इसीलिए आजकल के जो बच्चे हैं ना यार, ज़्यादा मूवमेंट करते नहीं, ज़्यादा एक्सरसाइज करते नहीं, बॉडी वीक रहता है, उनका बॉडी में इंसुलिन स्पाइक होता है, ब्लड शुगर लेवल हाई होता है, जिससे क्या होता है उनका बॉडी ह्यूमन growth hormone ज़्यादा रिलीज नहीं कर पाता है। आपको ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है। जब भी आपको कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा है, बाहर का चटपटा खाने का मन कर रहा है, फिर आप, अ, बादाम खाओ, फिर आप, अ, रोस्टेड चना खाओ, जो भुंजा हुआ चना रहता है, ये सब चीज़ खाओ, स्प्राउट्स खाओ, घर में कुछ हेल्दी चीज़ बनाओ जिसको आप खा सकते हो, जिससे आपका बॉडी को प्रोटीन मिलेगा, गुड फैट्स मिलेगा। अगर आप बाहर का चीज़ खाएंगे तो ये आपको फायदा नहीं करेगा। अगर आपको मीठा चीज़ खाने का मन कर रहा है तो फल खाओ, फिर ड्राई फ्रूट्स ऐड करना सीखो। जब भी भूख लग रहा है थोड़ा ड्राई फ्रूट्स ऐड करो, इससे आपका इम्यूनिटी बहुत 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 ज़्यादा स्ट्रांग होगा। एंड एक चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा हैम्पर कर रहा है वो है watching porn videos, masturbating and दिन भर मोबाइल लेके बैठे रहना। ये आपका बॉडी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस बना रहा है, ठीक है। एंड जैसे कि आप एक स्टूडेंट हो सपोज, तो आपको पढ़ाई का ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। अगर आप डिसिप्लिन्ड वे से पढ़ाई के टाइम पे पढ़ाई करते हो, एक्सरसाइज के टाइम पे एक्सरसाइज करते हो, खाने के टाइम में खाते हो, अगर आप भूखे पेट रहेंगे तो आपका बॉडी के ऊपर और ज़्यादा स्ट्रेस पड़ेगा, जो पढ़ रहे हो आपके दिमाग में घुसेगा नहीं। तो अच्छा खाना खाओ, सही टाइम पे हर एक चीज़ करो, ठीक है। ये कुछ चेंजेस है जो आपको अपना लाइफस्टाइल में करना पड़ेगा, तभी जाके आपको रिजल्ट्स दिखेगा। वर्कआउट एक घंटा आपको तगड़ा करना है। आजकल यार यूट्यूब का जमाना है, बहुत अच्छा अच्छा क्रिएटर्स है जो बहुत अच्छा अच्छा वर्कआउट वीडियोस बना रहे हैं, उनका वीडियोस देखो, सीखो। मैं आपको बता रहा हूं इस तरीके से आप अपना बॉडी को और हेल्दी कर सकते हो। जब तक आपका बॉडी स्ट्रांग हेल्दी नहीं होगा आप नहीं कर सकते हो। एंड मिथ्स, जितना भी अंधविश्वास है, जैसे कि वेट ट्रेनिंग करने से height रुक जाएगा, यार वेट ट्रेनिंग आपका height बढ़ाने के सबसे अच्छा चीज है। वेट ट्रेनिंग से बस आपका मसल नहीं बढ़ता है, ये आपको हेल्प करेगा आपका height को मैक्सिमम जेनेटिक पोटेंशियल तक पहुंचाने में, because ये आपको अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा स्ट्रांग करता है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग करता है। उसके साथ साथ योगा प्रैक्टिस करो, स्ट्रेचिंग प्रैक्टिस करो, ये आपको हेल्प करता है। रात में अच्छा नींद लो, सोने से पहले आप कुछ अच्छा अच्छा सप्लीमेंट्स ऐड करो, जैसे कि अश्वगंधा, शिलाजीत, गोक्षुरा दूध के साथ, एंड दूध के साथ पाँच छः आलमंड ऐड करो, ठीक है, हनी ऐड करो। ये आपके इम्यूनिटी को अच्छा करता है, बॉडी को प्रोटीन मिलता है, गुड फैट्स मिलता है, एचजीएच लेवल बहुत हाई जाता है, ठीक है। तो कुछ कुछ चीज प्रैक्टिस करना है, हर एक तीन घंटे में खाना है, फल सब्जी ज्यादा खाओ, ठीक है, रेगुलर वर्कआउट करो। ये सिंपल सा मैंने आपको चीज बताया जो आपको फॉलो करना है, ये सबको स्टार्ट करो। फिर आगे जाके मैं आपको बहुत सारे टिप्स दूंगा, हर चीज को करते रहो। किसका बॉडी में क्या सूट करेगा वो किसी को नहीं पता है, आपका बॉडी में क्या सूट करेगा वो किसी को नहीं पता है। तो जितना भी मैं आपको हेल्दी टिप्स बता रहा हूं, हर एक चीज को फॉलो करते रहो, करते रहो, देखना एक दिन आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है।
तो इस वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace bye, take care, love you all.